Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम बात करेंगे Norflox TZ tablet के बारे में। इस video में जानेंगे Norflox TZ tablet की संपूर्ण जानकारी, जिसमें जानेंगे इसकी मार्केट प्राइस क्या है, इसकी composition क्या है, इसे किन किन बीमारियों में यूज कर सकते हैं, साथ में जानेंगे इसके dose, side effects और कुछ सावधानियों के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप इस video में अंत तक बने रहिए ताकि आपको Norflox TZ tablet की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। फ्रेंड्स, इस मेडिसिन में दो कॉम्बिनेशन है, Norfloxacin और Tinidazole. इसमें जो दोनों मेडिसिन है ये एंटीबायोटिक्स है, जिसमें Norfloxacin जो है फ्लोरोक्विनोल्स ग्रुप की दवा है जो सिप्रोफ्लोक्सासिन से कम प्रभावी होता है और यह बैक्टीरिया के ग्रोथ को रोक देता है और उसे किल कर देता है। साथ में यह Antidiarrhoeal के रूप में भी कार्य करता है। और इसमें जो Tinidazole है यह एंटी प्रोटोजोल ग्रुप की दवा है और यह एक स्ट्रॉन्ग एंटीबायोटिक और एंटी प्रोटोजोल की तरह कार्य करती है। ये दोनों दवाइयां मिलने से इसके एंटीबैक्टीरियल जो स्ट्रेंथ है, ताकत है, ये बढ़ जाती है और बीमारी को जल्द ठीक कर देती है। यह जो है सिप्ला कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया मेडिसिन है। और इसकी प्राइस की बात करें तो अट्ठासी रुपया तिरासी पैसा है। आपको अट्ठासी रुपया में किसी भी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। इसके एक स्ट्रिप में एक पत्ते में दस टेबलेट आता है। और इसकी स्ट्रेंथ की बात करें तो इसके अंदर Norfloxacin जो है 400 मिलीग्राम मिल जाएगा और Tinidazole जो है 600 मिलीग्राम मिल जाएगा। और इसके यूज की बात करें तो डायरिया में इस टेबलेट के यूज किया जाता है। लूज मोशन हो गया हो, डायरिया हो, खूनी दस्त हो, दस्त बार बार दस्त लग रहा हो, उस कंडीशन में इस टेबलेट के यूज किया जाता हो। और यूटीआई यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी इस टेबलेट के यूज किया जाता है। जैसे पेशाब में जलन हो या पेशाब करते समय दर्द रहता हो या बार बार पेशाब लगता हो या जनन मार्ग में इन्फेक्शन हो गया हो, मेल या फीमेल के जनन मार्ग में अगर इन्फेक्शन हो गया हो, उस कंडीशन में भी इस टेबलेट का यूज किया जाता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन में भी इस टेबलेट का यूज किया जाता है, जैसे नोज नोज बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो, ईयर बैक्टीरिया इन्फेक्शन हो गया हो या लंग्स में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया हो, उस कंडीशन में इस टेबलेट का यूज किया जाता है। प्रोस्टेट इन्फेक्शन हो गया हो या स्टमक इन्फेक्शन हो गया हो, स्किन इन्फेक्शन या सर्जरी ऑपरेशन के बाद जो होने वाला इन्फेक्शन हो, उस कंडीशन में भी इस टेबलेट का यूज किया जाता है। एसटीडी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज यानी यौन संक्रमण बीमारियां हो, उस कंडीशन में भी इस टेबलेट का यूज किया जाता है। और इसके dose की बात करें तो एडल्ट में एक एक टेबलेट दिन में एक से दो टाइम खाना खाने के बाद दिया जाता है और ज्यादा जरूरत पड़ने पे इसे तीन टाइम भी दे सकते हैं और इसे तीन से पांच दिनों तक चलाया जाता है। और बच्चों की बात करें तो चौदह साल से कम उम्र के बच्चों में इस टेबलेट का यूज कभी भी नहीं करे। और साइड इफेक्ट्स की बात करें तो सिर दर्द रहना, सुस्ती आना, पेट में जलन, डिजीनेस सा फील होना, भूख न लगना, Nausea वोमिटिंग, स्वाद का कड़वा स्वाद, मुंह का स्वाद खराब हो जाना, स्किन पे रेसेज, चिड़चिड़ापन रहना या मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम हो सकता है, बीपी जो है बीपी लो होना, ब्लड ब्लड शुगर रिलेटेड कोई प्रॉब्लम भी हो सकता है। इसके अलावा कुछ और साइड इफेक्ट्स देखने को मिलता है तो आप इस टेबलेट का यूज करना बंद करें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से दिखाएं। और सावधानी की बात करें तो बच्चों में इस टेबलेट का यूज नहीं करें, प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में भी इस टेबलेट का यूज न करें और इस टेबलेट को लेने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिए। जिन व्यक्तियों को मेंटल रिलेटेड प्रॉब्लम हो उन्हें डॉक्टर की सलाह से ही इस टेबलेट का यूज करना चाहिए और ओल्ड एज में दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन लो डोज में दे। और इस टेबलेट को यूज करने के बाद अल्कोहल का सेवन न करे, शराब न पिए। इसके साथ सेट्रीजिन, डेक्सामेथासोन, एंटासिड मेडिसिन या मोंटेलुकास्ट जो दवाइयाँ आती है उनका यूज कभी भी नहीं करना चाहिए। इस टेबलेट में उपस्थित कंपोनेंट से यानी किसी व्यक्ति को Norfloxacin या Tinidazole से एलर्जी हो तो उस कंडीशन में भी इस टेबलेट के यूज नहीं करना चाहिए। इस टेबलेट को लेने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह जरूर लें। तो फ्रेंड्स, ये था Norflox TZ tablet की संपूर्ण जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि और किसी के भी काम आ सके।